नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash Edutech में। तो AKTU के तमाम सारे छात्रों के लिए बड़ी अपडेट ये है कि AKTU exam payment जो है वो शुरू हो चुका है। रेगुलर कैटेगरी के छात्रों का जो एग्ज़ाम पेमेंट है वो हो रहा है, मगर COP का जो पेमेंट है वो नहीं हो पा रहा है। और छात्रों ने एग्ज़ाम फॉर्म के दौरान COP का भी फॉर्म फिल कर दिया था जिनका भी बैक था। तो ये COP का पेमेंट कब से होगा और कैसे आपको पेमेंट करना है इसके बारे में बताने वाला हूँ। इसके अलावा ये फ़ेज़ 1 फ़ेज़ 2 का कॉन्सेप्ट क्या है इसको समझाऊंगा। पेमेंट अगर आपका फंस जाता है तो आपको क्या करना है उसका भी सोल्यूशन आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो में अंत तक बने रहना, वीडियो हेल्पफुल होगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो ऐसे ही पल पल की ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए। तो चलेगा इस वीडियो को स्टार्ट। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अलग अलग छात्रों का जो भी है अगर वो पेमेंट के लिए करते हैं तो पेमेंट जो है वो अभी बहरहाल सिर्फ रेगुलर का हो रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है।
तो ये करते हैं और आपको सारी।
रेगुलर वाले जो हैं वो पेमेंट कर दें, आज कर दें कल कर दें, आराम से। 25 तक डेट है और डेट जो है वो बढ़ेगी, लेकिन मैं कहूँगा डेट का इंतज़ार ना करो, 25 तक भर देना, समझ गए। और यहाँ पे आपको बता दूँ COP का जो पेमेंट है वो आज नहीं हो रहा है जब मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लेकिन COP का अभी पेमेंट नहीं हो रहा है जब मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लेकिन ये जो पेमेंट है ये आपका 1-2 दिन बाद हो जाएगा, यानी कि 1-2 दिन बाद आपका जो पेमेंट है वो होना शुरू हो जाएगा। तो आप लोग निश्चिंत रहो। बाकी का जो फ़ेज़ 1 फ़ेज़ 2 वाला कॉन्सेप्ट ये है, कई सारे छात्र कंफ्यूज हैं कि सर फेज ऐसा तो नहीं कि एग्ज़ाम 2 फेज़ में होने वाला है, फेज़ सेकंड में पेमेंट हो और एग्ज़ाम उसी में हो। तो देखिए उसके भी चांसेस हैं कुछ कोर्स के छात्रों के लिए, बाकी सब के लिए नहीं। जिनका एग्ज़ाम के टेंटेटिव डेट शीट में शेड्यूल आ चुका है उनका पेमेंट भी होगा और उनका एडमिट कार्ड भी रिलीज़ होगा और उनका जो तय समय है उस पर एग्ज़ाम भी लिया जाएगा। हालांकि इसके रिगार्डिंग AKTU की तरफ से अभी कोई रिस्पॉन्स नहीं है कि COP का पेमेंट क्यों नहीं हो रहा है, लेकिन हाँ ये साफ साफ दिशा निर्देश दिया जा रहा है कि 2 दिन में पेमेंट शुरुआत हो जाएगी, तो आप लोग निश्चिंत रहिए। बाकी का जैसे ही पेमेंट शुरू होगा हम वीडियो के माध्यम से आपको बता देंगे। अब इन केस हम बात करते हैं कि अगर आपका पेमेंट जो है वो फंस जाता है तो आपको क्या करना होगा। अगर आपका पेमेंट फंसता है तो आपको 72 घंटे इंतज़ार करना होगा, यानी कि 3 दिन। और जब 3 दिन के अंदर अगर आपका पैसा या तो इधर या तो उधर नहीं जाता है तब के केस में आपको अगेन रीवेरिफिकेशन का एक लिंक मिलेगा। इस बार ये सुविधा मिलने जा रही है, तो इस लिंक पे आप क्लिक कर दोगे और उसके बाद फिर से आपको अपना जो है पेमेंट ट्रांजेक्शन वो सारी चीज़ें फुलफिल कर देनी है और आपका जो पेमेंट है वो हो जाएगा, समझ गए। तो आप लोग निश्चिंत रहिए, इस बार ऐसा कोई दिक्कत नहीं होने वाला है कि पेमेंट फंसेगा या फिर ये सारी चीज़ें। तो I hope कि वीडियो आपकी समझ में आ गई होगी। COP के पेमेंट के रिगार्डिंग बिल्कुल निश्चिंत रहिए, परेशान ना होइए। 1-2 दिन में शुरू हो जाएगी, अदरवाइज़ हम कल या फिर परसों वाले वीडियो के माध्यम से आपको तुरंत इतलाह करेंगे जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, समझ गए। चलिए बाकी का एडमिट कार्ड आपका बहुत जल्द रिलीज़ हो जाएगा, मे बी 2 या 3 जनवरी। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी का हम जल्द मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thanks for watching. जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर। दोस्तों में भी शेयर कर देना।